आज की इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं 12th class Hindi का चैप्टर फर्स्ट भक्तिन, जो कि mahadevi verma ने लिखा है और ये आपकी आरोह भाग 2 में से है। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे एक ट्रिक बताती हूँ कि आप किस चैप्टर को बिल्कुल अच्छे से दिमाग में फिट कर सकते हैं। अब मैं आपको जैसे जैसे चैप्टर बताऊँ ना, आप वैसे वैसे उसको इमेजिन करना। आप जैसे ही इमेजिन करोगे ना, ना तो आपको ये चैप्टर बोरिंग लगेगा और साथ ही साथ ये आपके ब्रेन के अंदर क्या है एकदम फिट हो जाएगा। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। अब जो भक्तिन कहानी की लेखिका है ना, वो mahadevi verma है और ये जो कहानी है ना, वो एक संस्मरणात्मक रेखा चित्र है, यानी कि इस कहानी में किसी व्यक्ति के कैरेक्टर के बारे में बताया गया है, कैरेक्टर स्केच के बारे में बताया गया है कि वो कैसा है। इस कहानी में उन्होंने अपनी सेविका जो है भक्तिन, उसके जीवन के बारे में जो उतार चढ़ाव है, उसके जो आचार व्यवहार है और उसके स्वभाव के बारे में लिखा है। एक बात ध्यान रखना, जो भक्तिन थी वो महादेवी की सेविका थी, यानी कि उनके घर पे वो काम करती थी। उन्होंने ये भी बताया है कि जो भक्तिन है एक ऐसी जुझारू महिला थी जिसने अपने जीवन के संघर्षों से कभी हार नहीं मानी। जुझारू का यहाँ पे मतलब है बहादुर। जो भक्तिन थी वो कभी भी हार नहीं मानती थी और जो अपने जीवन के जितने भी संघर्ष है उसने कभी भी उससे हार नहीं मानी और जो अपना पूरा जीवन है उसने असूलों और अपने जो ग्रामीण संस्कृति है उसके अनुसार ही जिया। तो कहानी की शुरुआत में जो लेखिका है mahadevi verma, वो भक्तिन के शरीर के बारे में बताती हैं कि वो कैसी दिखती हैं। जो भक्तिन है वो छोटे कद व दुबले पतले शरीर वाली बहुत ही सादगी पूर्ण जीवन जीने वाली महिला थी। लेकिन लेखिका की सेवा वह कुछ इस तरह से करती थी जैसे पवन पुत्र हनुमान राम जी की किया करते थे, यानी बिना थके रात दिन उनके लिए काम करती। अब यहाँ पे बताया गया है कि जैसे जो हनुमान जी है वो राम जी की सेवा करते थे, बिना थके दिन रात सेवा करते थे, उसी प्रकार जो भक्तिन है वो महादेवी की सेवा दिन रात बिना थके करती थी। लेखिका के पास जब वह पहली बार नौकरी के लिए आई तो उसने अपना नाम लक्ष्मी बताया था, लेकिन वह अब नहीं चाहती थी कि उसे कोई उस नाम से पुकारे। अब जो भक्तिन है वो अपने गांव से नौकरी के लिए पहली बार जब लेखिका के पास आती है ना, तब वो उसका अपना नाम जो है रियल नेम बताती है, उसका नाम है लक्ष्मी। लेकिन अब वो नहीं चाहती थी कि उस नाम से उसे कोई पुकारे, क्योंकि उसका नाम तो लक्ष्मी था। जिसके पास धन दौलत होती है वो लक्ष्मी माँ होती है, लेकिन उस बेचारी लक्ष्मी के पास ऐसा कुछ नहीं था। उसके पास ना तो धन दौलत थी और ऊपर से उसका नाम था लक्ष्मी, तो इस वजह से लोग उसका क्या मजाक उड़ाया करते थे। लक्ष्मी के गले में कंठी माला और उसका स्वभाव देखकर लेखिका ने उसका नाम भक्तिन रख दिया, जिसे सुनकर वो बहुत खुश हो गई। mahadevi verma जी ने इस कहानी के चार भागों में बांटा।
अब जो mahadevi verma की सेविका थी उसका पहले नाम था लक्ष्मी, और लक्ष्मी के गले में उन्होंने क्या कंठी माला देखी और उसका स्वभाव देखकर जो लेखिका है उसने उसका नाम लक्ष्मी से बदल कर भक्तिन रख दिया। तो ये तो था इसका इंट्रोडक्शन कि इस चैप्टर में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। अब जो mahadevi verma ने इस चैप्टर को टोटल चार पार्ट्स में डिवाइड किया है, तो हम एक एक करके सभी पार्ट्स को पढ़ेंगे। तो सबसे पहले भाग में दे रखा है, लेखिका ने भक्तिन के जन्म व उसकी शादी के बारे में बताया है। वह इलाहाबाद में झुंगी गांव में एक गोपालक की इकलौती बेटी थी। पाँच साल की आयु में उसका विवाह हंडिया ग्राम के एक संपन्न गोपालक के पुत्र से हुआ। लेकिन छोटी आयु में उसकी माँ के मरने के बाद उसकी सौतेली माँ ने महज नौ वर्ष की उम्र में उसका गोना करवा दिया। तो लेखिका हमें यहाँ पे बताती है कि जो भक्तिन है वो इलाहाबाद में एक झुंगी गांव की है और जो गाय वगैरह चराते हैं ना उनकी वो क्या है एक बेटी है। अब भक्तिन की जो शादी है ना वो पाँच साल की उम्र में ही करवा दी जाती है और उसकी शादी होती है हंडिया गांव में, और उसकी शादी भी जो गाय चराने वाले होते हैं ना उनके पुत्र से ही होती है। अब जो भक्तिन होती है ना उसकी जो सगी माँ है वो मर जाती है और उसके बाद में जो उसकी सौतेली माँ आती है ना वो उसकी नौ साल की उम्र में ही उसको उसके ससुराल भेज देती है। गोना का मतलब होता है ससुराल भेजना। तो उसकी शादी हुई पाँच साल की उम्र में और उसको ससुराल भेजा गया नौ साल की उम्र में, ये बात याद रखना। अब भक्तिन की शादी के बाद में उनके पिता है वो बीमार रहने लगे और एक दिन उसकी क्या है मृत्यु हो गई। लेकिन जो उसकी मृत्यु का समाचार है ना वो सौतेली माँ है वो भक्तिन को नहीं देती कि भाई तुम्हारे जो पापा हैं वो मर चुके हैं, और ना ही जो भक्तिन की सास है वो उसके पिता की मृत्यु के बारे में उसको बताती है। अब भक्तिन की सास ने उसको इसलिए नहीं बताया कि यहाँ पे क्या ये रोए धोएगी और वो वहाँ पे क्या शुभ नहीं माना जाता। तो उसने क्या है भक्तिन को बताया तो नहीं, लेकिन कुछ दिनों बाद उसको क्या है भक्तिन को अपने मायके भेज दिया। अब भक्तिन सोचती है कि मैं मायके जा रही हूँ, मेरे पिता से मिलूंगी, लेकिन जब वो मायके पहुंचती है ना तब उसको पता चल जाता है कि उसके पिता अब नहीं रहे। और उसके ससुराल वापस आने पर उसने अपनी सास को बहुत खरी खोटी सुनाई कि तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया। तो ये था हमारा पहला हिस्सा। अब आता है दूसरा हिस्सा। इसमें भक्तिन के शादीशुदा जीवन के बारे में बता। अब जो भक्तिन होती है ना उसने तीन बेटियों को जन्म दिया होता है, जिसके कारण उसके अपने जो परिजन है खासकर उसकी जो जेठानी और सास है वो क्या है उसकी उपेक्षा को सहती है, यानी कि वो उसको इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं देते जो उसकी सास और जेठानी है, क्योंकि उसने क्या है तीन बेटियों को जन्म दिया है, एक भी बेटे को जन्म नहीं दिया, इसलिए। अब जो जेठानी होती है उसके दो बेटे होते हैं और उन दिनों जो समाज में बेटियों को क्या है अहमियत ही नहीं दी जाती थी, इसीलिए जो भक्तिन और उसकी बेटियों के साथ भी रहकर हर चीज़ में क्या है उसको भेदभाव किया जाता था। जहाँ जेठानी के बेटों को दूध मलाई और अच्छा भोजन दिया जाता था, वहीं भक्तिन की बेटियों को मोटा अनाज खाने को दिया जाता था, यानी कि बिल्कुल भी अच्छी चीज़ें खाने को नहीं दी जाती थी, सूखी रोटी दे दी जाती थी, इस तरह से उन्हें दी जाती थी।
अब जो भक्तिन के ससुराल वाले हैं वो भक्तिन के खिलाफ उसके पति को भी क्या है उकसाया करते थे, लेकिन भक्तिन का पति बहुत उसको बहुत प्यार करता था, इसीलिए वो क्या है उनके बहकावे में नहीं आता था। भक्तिन अपने जो बाग बगीचे, खेत खलियान के साथ साथ जानवरों को भी देखभाल करती थी, यानी कि जो सारा काम है वो भक्तिन ही करती थी। अब जो भक्तिन थी उसने अपनी बड़ी बेटी का जो शादी है वो बहुत ही धूमधाम से किया था, लेकिन 36 साल की उम्र में ही जो भक्तिन के पति हैं उसकी मृत्यु हो जाती है और उसके बाद भक्तिन पर दुखों का पहाड़ सा ही टूट जाता है। लेकिन किसी प्रकार जो भक्तिन है, जो उसकी दो बेटियां रह गई है, उसकी भी उसने शादी की और जो बड़ा दामाद है उसको अपना घर जवाई बनाकर अपने पास रख लिया। इसके बाद में आता है कहानी का तीसरा हिस्सा। अब दुर्भाग्यवश जो बड़ी बेटी होती है ना, उसका पति भी मर जाता है और वो विधवा हो जाती है। अब जो भक्तिन के रिश्तेदार हैं वो उसकी संपत्ति के लालच में जो भक्तिन की विधवा बेटी है उसका जो विवाह है वो भक्तिन के जेठ के बड़े बेटे के तीतरबाज साले से करवाना चाहती हैं। तीतरबाज का यहाँ पे मतलब है आवारा, यानी कि जो कभी कोई काम नहीं करता था। वो शादी करवाना तो चाहते थे लेकिन भक्तिन ने मना कर दिया था। लेकिन कुछ समय बाद वो तीतरबाज भक्तिन की बेटी के घर में घुस गया और उस समय जो भक्तिन थी वो घर पर नहीं थी। हालांकि बेटी ने उस तीतरबाज को धक्का देकर बाहर निकाल दिया, लेकिन बात गांव में फैल गई। पंचायत बुलाई गई जिसने दोनों का विवाह करवाने का आदेश दिया। भक्तिन और उसकी बेटी को न चाहते हुए भी पंचायत का ये फैसला मानना पड़ा और भक्तिन की बेटी को उस तीतरबाज साले से क्या है विवाह करना पड़ा। अब यहाँ पे एक बात गौर करने वाली है कि जो भक्तिन थी वो शुरू से ही गरीब नहीं थी, उसके पास शुरू में क्या है धन दौलत थी कि जो अपनी सारी ज़रूरतें पूरी कर सके। लेकिन उसकी बड़ी बेटी की शादी के बाद जो तीतरबाज दामाद था उसने धीरे धीरे भक्तिन की सारी संपत्ति उड़ानी शुरू कर दी, जिससे जो भक्तिन की आर्थिक स्थिति है वो बहुत खराब हो गई। एक बार तो टैक्स न देने के कारण जो जमींदार है उसने दिन भर कड़ी धूप में भक्तिन को खड़ा रखा। तो इसे भक्तिन ने अपना अपमान समझा और गांव छोड़ दिया और लेखिका के घर आकर उनकी सेविका बन गई। तो अब आता है कहानी का चौथा हिस्सा। अब जो लेखिका है वो कहती हैं कि जो भक्तिन है उसकी वेशभूषा है, जो इसका अटायर है वो किसी सन्यासिन की तरह है, लेकिन वो उसके साथ साथ क्या है गृहस्थी भी बहुत अच्छे से संभाल लेती है। और जो भक्तिन थी वो बहुत ही ज़्यादा नियम धर्म से चलने वाली महिला थी। भक्तिन सुबह जल्दी उठकर नहाती धोती, लेखिका को बिल्कुल गांव के घर के जैसा ही खाना बनाकर खिलाती थी, यहाँ तक कि हॉस्टल की लड़कियों को भी खिलाती पिलाती थी। भक्तिन बहुत ही मेहनती, ईमानदार और स्वामी भक्ति। लेखिका की सेवा करना ही अब उसका क्या है एकमात्र धर्म बन गया था। और अब जो भक्तिन है वो लेखिका की छाया बन चुकी थी, लेकिन यहाँ भी वो क्या है पूरी तरह से अपने गांव घर के संस्कारों का पालन करती थी। यानी कि भक्तिन लेखिका के पास शहर में तो आ गई थी, लेकिन उसने जो शहर की संस्कृति है उसको अपनाया नहीं, बल्कि शहर में ही जो अपनी गांव की संस्कृति है उस पर ही अड़ी रही, उसको ही फॉलो किया।
अब यहाँ पे भक्तिन की एक खासियत थी कि वो दूसरों के मन की बात नहीं करती थी, यानी कि दूसरों की बात नहीं मानती थी, लेकिन दूसरों से अपने मन की आवश्यकता पूरी करवा लेती थी। यानी कि खुद दूसरों की बात नहीं मानती, लेकिन दूसरों से जो अपनी मन की बात है वो मनवा लेती थी। और वो हर गलत बात को कभी अपने तर्क से सही ठहरा देती थी, यानी कुछ भी गलत होता तो वो अपने ऐसे ऐसे जवाब देती कि सुनने वाले को वो क्या है, सही माननी ही पड़ती थी। लेखिका अगर देर रात तक काम करती तो वहीं पे वो क्या है, अपना कंबल बिछाकर लेखिका के पास नीचे फर्श पर ही बैठकर लेखिका के साथ रात भर जगती रहती थी। और लेखिका को अगर किसी भी चीज़ की ज़रूरत होती तो वो क्या है खुशी खुशी लेखिका को ला कर देती थी। क्योंकि जो लेखिका है वो अपनी कहानियाँ वगैरह लिखती थी तो उसे कभी कोई शाही की ज़रूरत पड़ गई या छोटी मोटी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती तो वो क्या है, भक्तिन उसको ला कर दी। अब जो लेखिका थी वो अक्सर ही स्वतंत्रता आंदोलनों में भाग लेती थी, उसके कारण उन्हें क्या है कभी कभार जेल जाने की जो संभावना है वो बनी रहती थी। अब जो भक्तिन थी वो जेल जाने से बहुत ज़्यादा डरती थी, लेकिन फिर भी लेखिका की सेवा करने के लिए वो जेल में जाने को भी तैयार थी। और भक्तिन कहती थी कि जहाँ मेरी मालकिन रहेगी वहीं पे मैं रहूँगी, फिर चाहे वह काल कोठरी ही क्यों ना हो। अब जो स्वतंत्रता आंदोलन चल रहे थे उसके कारण जो भक्तिन की बेटी और दामाद है वो उसको शहर से गांव वापस ले जाने के लिए आए थे। अब भक्तिन उनके साथ अपने गांव वापस भी नहीं जाना चाहती थी। भक्तिन जो लेखिका के मित्र हैं उनका बहुत ही ज़्यादा सम्मान करती थी। और कहानी के अंत में जो लेखिका है वो भक्तिन और अपने गहरे रिश्तों के बारे में बताती हैं और गहरे तालमेल के बारे में बताती हैं और कहती हैं कि वो ऐसी स्वामी भक्त को कभी नहीं खोना चाहती, यानी कि ऐसी भक्तिन को कभी नहीं खोना चाहती जो उसकी दिन रात सेवा करती है। तो यहीं पे जो आपका चैप्टर है वो ख़त्म हो जाता है। अगर आप इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की भी वीडियो चाहते हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और हाँ, इस चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना ऐसी ही बेस्ट एक्सप्लेनेशन चैप्टर्स की देखने के लिए। और हाँ, मेरे चैनल पे पॉलिटिकल, जियोग्राफी और इंग्लिश की भी एक्सप्लेनेशन चैप्टर्स की अवेलेबल है, तो आप वो भी चेक कर सकते हो।